हेलो फैंस आज मैं आपको बिंडी की सुबजी बनाना बताती हूं कि हम बिंडी की सुबजी कैसे बनाते हैं चलिए यह लेते हैं यह हमारी बिंडी है हम इसको काटते हैं सबसे पहले हम इसको सीरे यह अलग करेंगे ऐसे और जो यह हिस्ता होता है इसको काटेंगे ऐसे फिर हम लम्बी लम्बी पत्ली पत्ली काट लेते हैं ऐसे करके हम एक एक करके सारी बिंडी को कट कर लेंगे यह हमारी बिंडी कट के तयार हो गई है अब हम इसमें क्या-क्या डालेंगे एक तमाटर लेगे, एक प्याज और दो हरी मीच्छी लेगे वह हम कटिंग कर लेते हैं जैसे हमने बिंडी लम्बी-लम्बी काट रुखी है उसी इसनावसे हम तमाटर भी लम्बे कातेंगे और प्याज भी लम्बे कातेंगे ताकि cooking प्रोसिंग एक साथ हो जाए इसी सेप में काटेंगे टमाटरोल प्याज देखिए इसका यह इसाला कर देंगे इसको पहले दो हिसो में ऐसे काट लेंगे पतली-पतली अब और सारी सबजी हमारी कटके तैयार हो गई तो चलो हम बनाते हैं सबची को सबसे पहले हम घेस ओन करेंगे कड़ाई जगाते हैं इसमें दो टेबली स्पून ऑईल डाला है यह गरम हो जाए तब इसमें कड़के के लिए डालते हैं कि यह मारे तेल गरम हो गया है सबसे पहले हम इसमें अध्रग डालेंगे कुछ कुटियू याद रखे हैं यह थोड़ा लसान है यह कुटावा यह डालते हैं एक इस्पून राइका डालते हैं एक इस्पून जीरा डालते हैं यह तेज पते हैं और अब हम इसमें यह कड़ी पते हैं जो मार्केट में इसली अविलेबल हैं हम वह डालेंगे सारे डलने के बाद हम सबसे पहले प्यास डालेंगे जो हमने तयार कर रखे हैं सबसे पहले हम प्यास डालेंगे प्यास को हमने इतना अच्छा से भूना है जब तक इनका गॉल्डन कलर नहीं हो जाए एक दम लाइट पिंग कलर तब तक हम इंको भूनते रहेंगे हमारा प्यास जितना अच्छा भूना जाएगा उतनी भी सबजी अच्छी बनती है प्यास का कलर एक दम देखो पिंक कलर हो गया है एक दम अच्छा से पिंक कलर आ गया है प्यास का इसके बाद हम भींडी डालेंगे इसके अंदर यह देखिए इसके बाद हम यह इसके अंदर बिंडी डाल देगे बिंडी को भी हम जब तक पकाते रहेंगे यह अच्छे से पकेगी तो इसमें जो लाल होती है वो नहीं निकलेगी इसको भी हम अच्छे से पकाएंगे देखिए यह बिंडी पक चुकी है अब अब इसके अंदर हम टमाटर डालेंगे यह टमाटर की स्लाइड है यह डाल दिये पांच मिनट टमाटर को मिलाएंगे इसके अंदर पांच मिनट होबे अब हम इसके अंदर मसाले डालते हैं जो हमारे सुके मसाले होते हैं वो डालते ह हाम एक टेबली स्पुन ये हल्दी पाउडर है एक टेबली स्पुन ये घनिया पाउड़र एक Bijडे ठेबली स्पुन ये लाल चीविन मिर्च पाउड़र अपने टेस्ट की enough say यह नमक है, जो मैं अपने टेस्ट की साथ से डलना है, और यह किए गरम मसाला, अब हम इसको मिला लेंगे, यह हमारा मसाला पक जाएगा, अब हम इसके अंदर थोड़ा सा निम्बू का रस डालते हैं, अब देखिए, यह सबजी चारो पत्रप से तेल छोड़ना सुरू कर दिया, जब हमारी सबजी में तेल दिखने लगता है, तब समझ लीजिए कि हमारी सबजी बनके तयार हो गई है, यह साइड साइड में हलका हलका तेल निकल रहा है, इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, गेस बंद करके यह निम्बू का रस से यह निम्बू का रस डाल दिया मैंने और यह मिला लेते हैं और गेस बंद कर देते हैं, अब इसके परजेंडे में बखेंगे, इसके लिए यह बंके तयारे, इसके बंद की तयारे, देजाए